Hey friends, welcome to my channel. मैं हूं अंकिता और आज मैं आपके लिए फटाफट कुकर में बनने वाली veg biryani की रेसिपी लेके आई हूं। बहुत ही इजी एंड क्विक रेसिपी है, तो आपको ज़्यादा देर किचन में खड़े नहीं रहना है। सर्दियों में आप गर्मा गर्म बिरयानी का लुत्फ़ उठा सकते हैं, वो भी मिनटों में बना के। तो चलिए फिर इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। पर उससे पहले अगर आप चैनल पे न्यू हैं तो इसे सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, नोटिफिकेशन बेल हिट करिएगा ताकि कोई भी वीडियोस मिस ना करें। और चलिए फिर वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आप देख लीजिए कितनी बढ़िया लग रही है, एकदम लाजवाब। तो इसे बनाने के लिए हम यहाँ पे ले रहे हैं डेढ़ कप Basmati Rice. आप किसी भी मेजरिंग कप या फिर नॉर्मल कटोरी से मेजर करके राइस को ले सकते हैं, क्योंकि उसी के अकॉर्डिंग हम पानी डालेंगे, उतना ही पानी हम बिरयानी में डालने वाले हैं। तो सबसे पहले हम राइस को बहुत ही अच्छे से वॉश करेंगे। दो से तीन बार पानी से हम वॉश करने वाले हैं और उसके बाद हम इसे रख देंगे सोक करने के लिए। ज़्यादा देर नहीं रखना है, पंद्रह से बीस मिनट ही हम इसे रखेंगे, तब तक हम बाकी प्रिपरेशन करेंगे। खड़े मसालों में हम लेंगे पाँच Laung, दस से ग्यारह Black Pepper, दो Bay leaf, एक Javitri, दो छोटी इलायची, एक बड़ी इलायची और एक Cinnamon Stick. वेजिटेबल्स में हम ले रहे हैं एक Potato, थोड़ी सी Carrot, थोड़े से Cauliflower, थोड़ा सा Beans, थोड़े से हम अनियंस ले रहे हैं और मैंने यहाँ पे फ्रोज़न मटर ले ली है। आप फ्रेश मटर भी यूज़ कर सकते हैं। तो सारी ही वेजिटेबल्स को हमें इस तरह से बड़े-बड़े चंक्स में कट कर लेना है। अब यहाँ पे मैंने दो मीडियम साइज़ Onion लिए थे और इसको ऐसे स्लाइस में कट कर लिया है। तो सबसे पहले हम इसे मसल करके एकदम सेपरेट कर देंगे, क्योंकि हम करने वाले हैं इस Onion को फ्राई। तो फ्राई करने के लिए आपको एक एक Onion को अच्छे से अलग कर लेना है इस तरीके से। इसके अलावा हम ले रहे हैं हाफ कप दही, ज़्यादा खट्टा दही नहीं चाहिए। थोड़े से पुदीना के पत्ते, थोड़े से धनिया के पत्ते, Kesar milk, one tablespoon ginger garlic paste, एक से दो Green Chilli, Rose या Kewra Water में से कुछ भी आप यूज़ कर सकते हैं या फिर दोनों भी यूज़ कर सकते हैं आप। सबसे पहले हम कुकर में ऐड कर दे रहे हैं around four tablespoon oil. Oil को हम अच्छे से गर्म हो जाने देंगे। इसके बाद मैं इसमें ऐड कर रही हूँ जो हमने Onion स्लाइस करके रखा था, इसको हम फ्राई करने वाले हैं। तो सबसे पहले तो आप इसे हाई फ्लेम पे कर सकते हैं, पर जैसे ही आप देखते हैं ब्राउन होना शुरू हो रहा है, आप फ्लेम को लो कर दें, because बहुत जल्दी Onion जो है वो जल जाते हैं, कड़वाहट आ जाती है इसमें। तो इसी तरीके से कंटिन्यूसली स्टर करते हुए हम इसे फ्राई करेंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं Onion जो है हमारे फ्राई हो चुके हैं। तो अब मैं इसे निकाल करके एक अलग प्लेट में रख लूँगी। सेम ऑयल में हम ऐड कर रहे हैं हमारे सारे खड़े मसाले, हम यहाँ पे ऐड कर देंगे। थोड़ा सा हम इनको स्टर कर लेंगे।
इसके बाद मैं इसमें डाल रही हूँ Onion, और Onion को अराउंड हाफ या एक मिनट के लिए आप ऐसे ही स्टर करें, ज़्यादा हमें ब्राउन नहीं करना है, हल्का सा हम कुक करेंगे। इसके बाद हम इसमें ऐड कर देंगे सारी वेजिटेबल्स। तो वेजिटेबल्स को आपको ऐसे बड़े-बड़े ही कट करना है बिकॉज हम प्रेशर कुकर में बना रहे हैं, ये पक जाएंगी लेकिन दिखनी चाहिए खड़ी-खड़ी, इसलिए हम इसे बड़े-बड़े चंक्स में हमने इसे काटा है। एक मिनट के लिए ही मैं इसे ऑयल में स्टर करूंगी। साथ में आपको यहाँ पे Ginger garlic paste भी ऐड कर देना है और सब कुछ एक मिनट के लिए आप इसे स्टर करते रहेंगे। तो यहाँ पे एक मिनट के लिए मैंने इस तरीके से वेजिटेबल को अच्छे से स्टर कर लिया है। अब हम इसके अंदर ऐड कर देंगे दही। तो फ्लेम को लो करके ही आपको दही को ऐड करना है, दही फेंट लेना है अच्छे से और दही ज़्यादा खट्टा ना हो और रूम टेम्परेचर पे ला के ही आप इसको ऐड करेंगे। इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और दही को भी हम एक से दो मिनट के लिए हम इसे पका लेंगे। अब दही पक जाने के बाद हम इसमें ऐड कर रहे हैं नमक। वन एंड हाफ टी स्पून मैंने इसमें नमक ऐड कर दिया है। One teaspoon red chilli powder, one teaspoon हल्दी पाउडर, वन टीस्पून धनिया पाउडर, दो टीस्पून हम इसमें बिरयानी मसाला डाल रहे हैं। आप किसी भी कंपनी का बिरयानी मसाला इसमें यूज़ कर सकते हैं। अब क्योंकि मैंने फ्रोज़न मटर यूज़ की है तो मैं इस स्टेज में डाल रही हूँ। अगर आप फ्रेश मटर यूज़ कर रहे हैं तो आप बाकी की वेजिटेबल्स के साथ ऐड कर देंगे और इसको करीबन एक मिनट के लिए हम मसालों को अच्छे से भून लेंगे। फ्लेम को लो रखें ताकि आपके मसाले जो हैं वो बिल्कुल जले नहीं। अब हम यहाँ पे ऐड कर देंगे हाफ़ कप पानी। तो यहाँ पे हाफ़ कप मैं अभी ऐड कर दे रही हूँ और एक कप मैं बाद में ऐड करूँगी क्योंकि मैंने डेढ़ कप राइस लिया है, तो हम सेम क्वांटिटी का पानी इसमें ऐड करेंगे। तो यहाँ पे थोड़े से फ्राई किए हुए अनियंस मैं ऐड कर दे रही हूँ, थोड़ा सा पुदीना के पत्ते ऐड कर दे रहे हैं, थोड़ा सा धनिया के पत्ते हम इसमें ऐड कर देंगे। हल्का सा बिरयानी मसाला मैंने इसमें स्प्रिंकल किया है। वन टीस्पून हम इसमें देसी घी ऐड कर रहे हैं और जो हमने सोक करके राइस रखे थे वो उसकी एक अच्छी सी लेयर हम इस पर बिछा देंगे। तो यहाँ पे मैंने गैस की फ्लेम को लो किया हुआ है ताकि मैं आराम से सारी चीज़ें डाल पाऊँ इसमें। और अच्छे से ये राइस अच्छे से लगाने के बाद हम इसके ऊपर डाल दे रहे हैं बाकी के बचे हुए जितने भी फ्राइड अनियंस हमारे पास हैं वो सब मैं इस पर डाल दे रही हूँ। और इसके बाद हम इसमें डालेंगे Mint leaves, धनिया के पत्ते। अब मैं इसमें डाल रही हूँ Green Chilli, साथ में थोड़े से कैश्यूज़ डाल रही हूँ जो कि बिल्कुल ऑप्शनल है। हल्का सा सॉल्ट मैं इसके ऊपर स्प्रिंकल कर दे रही हूँ और थोड़ा सा बिरयानी मसाला स्प्रिंकल कर रही हूँ इसके ऊपर।
वन स्पून हम इसके ऊपर देसी घी डाल देंगे और हमने जो Kesar milf रेडी करके रखा था, गर्म दूध में आपको केसर डाल के थोड़ी देर के लिए भिगो देना है। तो बस उसके दो चम्मच मैं इसके ऊपर डाल दे रही हूँ और ऊपर से डाल रही हूँ Rose वाटर। रोज़ या केवड़ा आप कुछ भी डाल सकते हैं, दोनों भी डाल सकते हैं। तो यहाँ पे बाद में लास्ट में एक कप पानी मैं डाल रही हूँ और बस लिड लगा के हम एक विसल हाई फ्लेम पे, एक विसल लो फ्लेम पे देंगे। तो ये बिल्कुल गर्म है, गर्मा गर्म है एकदम। तो मैं ज़्यादा आपको गर्म में इसको नहीं छूना है, मैं सिर्फ आपको दिखाने के लिए ऐसे कर रही हूँ। तो हमारे जो राइस है बिल्कुल बन करके तैयार है। जब एकदम ठंडी हो जाए बिरयानी, एकदम इसका प्रेशर निकल जाए कुकर का, उसके बाद ही आप खोलें और इसे थोड़ी देर ठंडा होने के बाद ही आप इसे सर्व करें। अदरवाइज़ क्या होता है, राइस जो होता है वो ब्रेक हो जाता है। तो हमारी गर्मा गर्म बिरयानी जो है बिल्कुल रेडी है खाने के लिए। इसको आप ठंडे ठंडे बूंदी के रायते, पापड़, सैलड के साथ एंजॉय कर सकते हैं। कैसी लगी आपको ये रेसिपी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। रेसिपी पसंद आई है तो एक लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye, take care.
You're stuck in a.